एलो दोस्तो मेरा नाम है विभाव और आज की इस वीडियो में दोस्तो मैं आपको एक्स्पेंड करने वाला हूँ क्लास लेवन्थ के फिजिकल एजुकेशन बुक के यूनिट नमर थ्री फिजिकल फिटनेस वेलनेस एन लाइफस्टाइल के मोश्ट इंपॉर्ट एमसी चूस को तो दोस्तो यह वीडियो है आपके लिए जो तंव वन की जो आपका एक्जामिनेशन होगा उसके लिए बहुत का इनमें से कौन सा कॉमपोनेंट नहीं है है एक्जिकल फिटनेस का कॉमपोनेंट नहीं है इनमें से कौन सा पार्ट नहीं है इसकांसर क्या होगो दोस्तो इसकांसर का प्यारा परफॉर्मिंग डेली चोर्स विदाउट अनी फठीग बिना था कि किसी काम को रेगुलारीटी में परफॉर्म करना उसे हम क्या बोलते हैं a. mental wellness, b. dynamic ability, c. physical fitness, d. none of these दो स्कांसर का रॉपोजिगा हो दोस्तो? इसका रॉपोजिगा होगा दोस्तो? इसकांसर का रॉप उपोजिगा हो दोस्तो?musiSp Simon explosive strength क्या होता है? flexibility and speed, c. endurance and speed, d. none of इस hon जो दोस्तो इस कहांसरोगो अप्सôngर Basilisट सेवन गोश्चन दोस्तो आइडिटी और मैक्सिमम डिष्टैंज इस मिनिमम टाइमि एज ज्यादा दुरी को गवर करना बहुत कम टाइम में उसको हम क्या बोलते हैं A. Endurance, B. Speed, C. Strength, T. Flexibility तो इसका हम से क्या हो दोस्तो? इसका हम से क्या हो दोस्तो? Option number B. Speed 8th question दोस्तो हमारा ability to make maximum turn or twist on the joints of the body is मतलब अगर हम अपनी body के parts को maximum range तक move करें उसको हम क्या बोलते हैं A. Coordination, B. Speed, C. Strength, T. Flexibility तो इसका हम से क्या हो दोस्तो? इसका हम से को option number D. Flexibility 9th question दोस्तो हमारा components of wellness है wellness का हिसम में से कुन से components है A. Social Wellness, B. Physical Wellness C. Emotional Wellness, D. All of the IWAP तो इसका हम से क्या हो दोस्तो? इसका हम से क्या हो दोस्तो? 10th question दोस्तो हमारा living in a happy life while maintaining coordination in every field is a technique, b wellness, c lifestyle, d all of the above तिस कांसर क्या हो दोस्तों? इस कांसर को दोस्तों option number c lifestyle 11th question दोस्तों मारा which one of the following terms is related to healthy or positive lifestyle इनमें से कौन सा term healthy or positive lifestyle का है a energetic, p self competence, c stress free d all of the above तिस कांसर क्या हो दोस्तों? इस कांसर को option number d all of the above 12th question दोस्तों मारा the maximum effort made to lift a weight is called मतलब अगर हम अपनी पूरी ताकत लगा दें एक weight को उठाने में उसको हम क्या बोलते हैं A. Explosive strength B. Endurance C. Speed D. Maximum strength तो इसकांसर क्या होगो दोस्तो? इसकांसर कांसर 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 No. D. Maximum strength 13th question दोस्तो मरा Which strength developed method does not show muscle movement? A. Isotonic B. Isometric C. Isokinetic T. None of the depth तो इसका से क्या हो दोस्तों इसका से को अप्स नमर भी isometric 14th question दोस्तों उमारा exercising for a longer duration with less weight is related to मतलब हम लंबे समय तक exercise करें और कम weight के साथ करें तो उसको हम क्या कहते हैं A endurance, B strength, C speed, D coordination तो इसका से क्या हो दोस्तों इसका से को अप्स नमर A endurance मतलब अगर हमारे नर्वस सिस्टम में और मसल्स में प्रॉपर कॉर्डिनेशन होगा उस हम क्या कहते हैं क्या होगा दोस्तों इसका अप्शन को अप्शन मेरे बॉडी कंपोजीशन है वह किस चीज से रिलेट करता है मतलब अगर हम अपनी बॉडी में फ्लेक्शिबिलिटी इंक्रीज करते हैं किसी और ये हैल्प लेकर उसे हम क्या कहते हैं अप्शन क्या होगा दोस्तों इसका अप्शन को अप्शन नमबर बी पैसिव फ्लेक्सिबिलिटी मतलब दोस्तों जो हैल्थ रिलेटेट फिटनेस होता है उसका क्या एम होता है किस चीज से वह हमें बचाता है तो इसकान से क्या होगा दोस्तों इसकान से क्या होगा दोस्तों आप्स नमबर दी डीजिज फ्री 19th question दोस्तों हमारा how many components do physical fitness have मतलब दोस्तों जो physical fitness है उनमें कितने components होते है A5, B4, C3, D6 तो इसकान से क्या हो दोस्तों इसकान से को option number A5 Next question दोस्तों हमारा what is the suppleness called in another world जो दोस्तों suppleness होता है उसको हम दूसरे word में क्या कहते है A speed, B strength, C endurance, D flexibility तो इसकान से क्या हो दोस्तों इसकान से को option number D flexibility यह थी दोस्तों हमारी आज की वीडियो जिसमें में डिसकस किया Class 11 के physical education book के unit number 3 Physical fitness, wellness and lifestyle के most important MCQs को I hope यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाग कीजिए इस वीडियो को सेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और अगर आप ऐसी वीडियो को देखते रहने चाहते है तो इस चैनल को सब्सक्काइब करें तब तक लिए दोस्तों all the best, stay tuned with us